Hello everyone, welcome to you your YouTube channel The Concept a path for success. आज हम Indian Polity के Lecture 4 के बारे में बात करेंगे। इस video lecture में डिस्कस किया जाएगा भारतीय संविधान के Schedules के बारे में, यानी कि अनुसूचियां। ये video lecture आपके अपकमिंग सारे गवर्नमेंट एग्जाम्स जैसे कि यूपीएससी, स्टेट पीसीएस, एसएससी और अन्य जो भी स्टेट के गवर्नमेंट एग्जाम हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस video lecture में Schedules को डिटेल में डिस्क्राइब किया जाएगा और एक शेड्यूल, हर एक शेड्यूल को डिटेल में समझाया जाएगा। चलिए शुरू करते हैं very important video lecture schedule of Indian Constitution. सबसे पहले इंट्रोडक्शन। जो भारतीय संविधान के शेड्यूल हैं वो एक तरह से एडिशनल प्रोविजंस हैं भारतीय संविधान में, जो बेसिकली डिटेल्ड जानकारी देता है हमें अलग-अलग एस्पेक्ट्स जो भी हैं संविधान के उनके बारे में। जो भारतीय संविधान की अनुसूचियां यानी Schedules हैं वो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी पार्ट है हमारे संविधान का, और एक तरह से जो भारत को गवर्न करने वाला लीगल फ्रेमवर्क है उसका भी इंटीग्रल कंपोनेंट है, यानी उसका जुड़ा हुआ बहुत ही अहम हिस्सा है। Schedules को सर्वप्रथम मेंशन किया गया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 में। उस समय भारत के संविधान में जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 था उसमें 10 शेड्यूल को जोड़ा गया। बाद में जब भारतीय संविधान को अडॉप्ट किया गया 26 नवंबर 1949 को, उस समय भारत के संविधान में 8 शेड्यूल थे। धीरे-धीरे बहुत सारे संशोधन किए गए भारत के संविधान में और टोटल Schedules हो गए 12। तो इस तरह कंक्लूड करके यह कह सकते हैं कि एट प्रेजेंट भारत के संविधान में टोटल 12 Schedules हैं। चलिए इन Schedules को वन बाय वन समझते हैं और किस शेड्यूल की इंपॉर्टेंस किस चीज के लिए है ये भी जानते हैं। सबसे पहले है first schedule of Indian Constitution. पहला जो शेड्यूल है भारत के संविधान का वो डिफाइन करता है the union and its territory, Bharat के राज्य, केंद्र शासित प्रदेश और उनके टेरिटोरियल सीमाओं के बारे में। बेसिकली इस शेड्यूल में बात की जाती है भारत के राज्यों के लिस्ट के बारे में, उनके नेम और उनकी टेरिटोरियल ज्यूरिडिक्शन यानी उनकी सीमाएं कहां तक सीमित है। साथ में इस शेड्यूल में यह भी बताया जाता है कि भारत के संविधान में कितने यूटीज हैं, उनके नेम और उनका टेरिटोरियल ज्यूरिडिक्शन भी। आसान भाषा में कहा जाए, फर्स्ट शेड्यूल में मेंशन किया गया है कि एट प्रेजेंट भारत में 28 स्टेट्स हैं और 8 यूटीज हैं।
नेक्स्ट है second schedule. Second schedule basically deal करता है उन प्रोविजन के साथ जो कि रिलेट करते हैं emoluments, allowances and privileges of कुल नाइन पोस्ट हैं उनके बारे में। इस शेड्यूल में जो भी मेहनताना यानी सैलरीज, अलाउंसेस और विशेष सुविधाएं दी जाती हैं, कुछ नाइन पोस्ट हैं Indian Constitution के अकॉर्डिंग उनके बारे में। चलिए जानते हैं वो नाइन पर्सन कौन से हैं जिनको ये विशेष सुविधाएं, अलाउंसेस और इमोल्यूमेंट्स दिए जाते हैं। फर्स्ट है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, भारत के राष्ट्रपति। दूसरे हैं गवर्नर्स ऑफ इंडियन स्टेट्स, भारतीय राज्यों के जो भी राज्यपाल हैं उनके बारे में बात की गई है। तीसरा है लोकसभा का speaker and deputy speaker. Fourth है राज्यसभा का चेयरमैन एंड डिप्टी चेयरमैन। पांचवा है सुप्रीम कोर्ट के जजेस, जो भी सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं इंक्लूडिंग चीफ जस्टिस, उनके बारे में। वहीं राज्यों में हमने बात की गवर्नर्स, वहीं स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज यानी विधानसभा के स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के बारे में। विधान परिषद के चेयरमैन, जिन जिन राज्यों में विधान परिषद है उनके चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन के बारे में। राज्यों में जो हाई कोर्ट हैं उनके जजेस इंक्लूडिंग चीफ जस्टिस उनके बारे में। और लास्ट और नाइन्थ पर्सन है कैग यानी controller and auditor general of India. तो इन नाइन पर्सन को याद रखने का सिंपल तरीका है, एक तरफ चार पर्सन हैं यूनियन के और एक तरफ चार पर्सन हैं स्टेट्स के। यूनियन के president, speaker and deputy speaker Lok Sabha के, राज्यसभा के चेयरमैन एंड डिप्टी चेयरमैन और सुप्रीम कोर्ट के जजेस। इसी बेसिस पे कंपेयर किया जाएगा तो राज्यों के गवर्नर, विधानसभा के स्पीकर, डिप्टी स्पीकर, विधान परिषद जिन जिन राज्यों में है वहां के चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन और हाई कोर्ट के जजेस। और जो नाइन्थ पर्सन है उसका नाम है CAG, controller and auditor general. ये दोनों को रिस्पॉन्सिबल होता है। नेक्स्ट है हमारे पास third schedule of Indian constitution. Third schedule जो है वो डील करता है उन प्रोविजन के साथ जो कि रिलेट करते हैं फॉर्म्स ऑफ ओथ और अफर्मेशन फॉर नाइन पर्सन्स। यहां पे भी नाइन पर्सन्स की ओथ और अफर्मेशन यानी उनकी शपथ और उनकी नियुक्ति के बारे में बात की गई है। चलिए जानते हैं ये नाइन पर्सन कौन से हैं। फर्स्ट है यूनियन मिनिस्टर जो कि केंद्र के मंत्री हैं वो। सेकंड है पार्लियामेंट्री इलेक्शंस के कैंडिडेट जो कि पार्लियामेंट के इलेक्शन में खड़े होते हैं कैंडिडेट्स, उनकी ओथ और अफर्मेशन के बारे में। तीसरा है पार्लियामेंट के जो मेंबर्स यानी एमपीस लोकसभा और राज्यसभा के वो। फोर्थ है सुप्रीम कोर्ट के जजेस। वहीं राज्यों में बात की जाए तो स्टेट के मिनिस्टर्स, वहीं स्टेट लेजिस्लेचर इलेक्शंस के जो कैंडिडेट खड़े हैं उनके ओथ और अफर्मेशन के बारे में, स्टेट लेजिस्लेचर के जो भी मेंबर्स यानी एमएलएज और एमएलसीज जो भी होते हैं उनके बारे में, और हाई कोर्ट के जजेस हैं उनके बारे में, और common person CAG, controller and auditor general.
इस थर्ड शेड्यूल में बेसिकली चार पर्सन यूनियन के हैं और चार ही पर्सन स्टेट्स के, और कॉमन पर्सन है पिछले की तरह कैग। तो इस शेड्यूल को भी आसानी से याद रखा जा सकता है। चलिए बात करते हैं fourth schedule of Indian constitution, भारतीय संविधान के चौथे शेड्यूल यानी चौथी अनुसूची के बारे में। चौथा शेड्यूल डील करता है उन प्रोविजंस के साथ जो कि रिलेटेड हैं allocation of seats in the Rajya Sabha to the states and union territories. यानी कि फोर्थ शेड्यूल में राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों के राज्यसभा की सीटों के बारे में वर्णन किया गया है। इस शेड्यूल में यह बताया गया है कि किस राज्य से कितनी और किस यूटी से कितनी, यूनियन टेरिटरी और स्टेट से कितनी राज्यसभा में सीटें हैं एलोकेट की गई हैं संविधान के अनुसार। स्टेट्स तो सारी की सारी आ जाएँगी, वहीं यूटीज की बात करें तो भारत के तीन ही यूटीज हैं जहाँ से राज्यसभा की सीटें हैं। एक तरह से दिल्ली, पुडुचेरी और तीसरा होगा हमारे पास जे एंड के, जो वर्तमान समय में नहीं है। तो आसान भाषा में बोला जाए, राज्य और यूटीज के जो राज्यसभा की सीटें हैं उनके बारे में वर्णन किया गया है फोर्थ शेड्यूल के बारे में। नेक्स्ट है हमारे पास फिफ्थ शेड्यूल, पांचवी अनुसूची। पांचवी अनुसूची डील्स करती है उन प्रोविजन के साथ जो कि रिलेटेड है administration and control of scheduled areas and scheduled tribes in India. यानी पांचवा शेड्यूल प्रशासन और नियंत्रण के बारे में बात करता है, administration and controls schedules areas, जो भी जनजातीय क्षेत्र हैं, शेड्यूल्ड ट्राइब्स, जो भी जनजातीय जातियाँ हैं उनके बारे में, शेड्यूल्ड ट्राइब्स और शेड्यूल्ड एरियाज भारत में हैं उनके बारे में एडमिनिस्ट्रेशन एंड कंट्रोल के बारे में वर्णन किया गया है भारतीय संविधान की पांचवी अनुसूची में। नेक्स्ट है हमारे पास six schedule of Indian constitution. Six schedule basically deal करता है उन प्रोविजन के साथ जो कि रिलेटेड करते हैं administration of tribal areas in the states of Assam, Meghalaya, Tripura and Mizoram. यानी कि सिक्स शेड्यूल में एडमिनिस्ट्रेशन उन ट्राइबल एरियाज के बारे में बताया गया है जो कि चार राज्यों में वर्णन किए गए हैं, और ये चार राज्य वेरी इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए, याद रखना। तो वो ट्राइबल एरिया जिनके एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में चार राज्यों के बात की गई है वो है असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम। इसको शॉर्ट फॉर्म में याद रख सकते हैं A M T M, Assam, Meghalaya, Tripura, Mizoram. ये चार राज्यों के एडमिनिस्ट्रेशन ट्राइबल एरिया के बारे में वर्णन किया गया है six schedule of Indian constitution. Next है हमारे पास seven schedule of Indian constitution. भारतीय संविधान की अनुसूची उन प्रोविजन के साथ रिलेट करती हैं जहाँ पे division of powers between the union and the states, यानी सेवन शेड्यूल में जो भी पावर्स हैं उनको डिवाइड किया गया है राज्य और केंद्र के बीच में। जो भी शक्तियों का आवंटन है संघ और राज्यों के बीच में बांटा गया है, उन प्रोविजन के बारे में डिटेल दी गई है। बेसिकली डिवीजन ऑफ पावर्स को थ्री लिस्ट के थ्रू किया गया है। थ्री लिस्ट जो कि भारत के संविधान में मेंशन है। लिस्ट वन जिसको यूनियन लिस्ट के नाम से जाना जाता है, लिस्ट टू जिसे स्टेट लिस्ट के नाम से जाना जाता है, लिस्ट थ्री जिसे कॉन्करेंट लिस्ट के बारे में नाम से जाना जाता है। लिस्ट वन यूनियन लिस्ट है जिसके बेसिकली प्रेजेंट सौ सब्जेक्ट हैं, यानी हंड्रेड टॉपिक्स है जिनके ऊपर यूनियन गवर्नमेंट ही जो है लॉ बना सकती हैं। शुरुआत में ये सत्तानवे सब्जेक्ट थे। स्टेट लिस्ट की बात करें, वर्तमान समय में इकसठ सब्जेक्ट हैं, यानी स्टेट गवर्नमेंट इकसठ सब्जेक्ट पे ही कानून बना सकती है। शुरुआत इनिशियली छियासठ सब्जेक्ट थे। लिस्ट थ्री की बात करें, वो है कॉन्करेंट लिस्ट, जिसमें बेसिकली बावन सब्जेक्ट हैं और इन पे यूनियन और स्टेट दोनों में से कोई भी कानून बना सकती है। जैसे इसका एग्जाम्पल है एजुकेशन, शुरुआत में इसके सब्जेक्ट थे सैंतालीस। तो ये है वर्तमान समय के सब्जेक्ट और ये है शुरुआत के, और ये है डिवीजन ऑफ पावर्स जो कि seven schedule of Indian constitution में वर्णन किया गया है। चलिए बात करते हैं अब eight schedule of Indian constitution के बारे में। एट शेड्यूल बेसिकली एक लिस्ट है बाईस इंडियन लैंग्वेजेस के बारे में जिनको संवैधानिक दर्जा दिया गया है, यानी बाईस संवैधानिक भाषाएं जिनको संवैधानिक दर्जा देके संवैधानिक भाषाएं बनाया गया है। इन बाईस लैंग्वेजेस में से शुरू में हमारे पास चौदह लैंग्वेजेस ही मेंशन थी, यानी जब भारत के संविधान को अडॉप्ट किया गया छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास, उस समय हमारे पास संवैधानिक भाषाएं चौदह ही थी। अब वर्तमान समय में कितनी है? लिस्ट है बाईस लैंग्वेजेस की। पंद्रहवीं भाषा बनी थी हमारे पास सिंधी लैंग्वेज, जिसको ऐड किया गया था twenty first amendment act of nineteen sixty seven। इक्कीसवां संशोधन था जिसके अंतर्गत सिंधी को पंद्रहवीं भाषा के रूप में भारत का संवैधानिक दर्जा दिया गया। फिर बात करते हैं अगली तीन भाषाओं को जोड़ा गया है, कोंकणी, मणिपुरी एंड नेपाली। इन भाषाओं को जोड़ा गया seventy first constitutional amendment act nineteen ninety two, sixteen, seventeen और एटीन्थ। नाइनटीन नाइंटी टू में अठारह भाषाओं को संवैधानिक दर्जा दे दिया गया। वहीं बोडो, डोगरी, मैथिली और संथली इन भाषाओं को ninety second constitutional amendment act two thousand three जिसे लागू किया गया दो हज़ार चार में, इन चार भाषाओं को भी संवैधानिक दर्जा दिया गया। और इसी तरह अठारह प्लस बाईस वर्तमान समय में कितनी भाषाएं होगी? बाईस। तो इसलिए कह सकते हैं आठवीं जो अनुसूची है भारतीय संविधान की, वो संवैधानिक भाषाओं के जो कि बाईस हैं उनके बारे में वर्णन करती है।
नेक्स्ट है हमारे पास nine schedule of Indian Constitution. Nine schedule basically deal करता है उन स्टेट एक्ट्स और रेगुलेशन के बारे में जो कि डील करते हैं land reforms and abolishment of the zamindari system. Basically nine schedule में स्टेट के कानून और नियमों के बारे में वर्णन किया गया है, जिसमें जो भू सुधार है यानी भूमि सुधार, लैंड रिफॉर्म्स, उनके बारे में बात की गई है। वहीं जो जमींदारी सिस्टम था उसको खत्म किया गया है, उसकी एबॉलिशमेंट की गई। नाइन्थ शेड्यूल को जोड़ा गया है फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट 1951 के अंतर्गत और ये रिलेट करता है लैंड रिफॉर्म से संबंधित। तो आसान भाषा में कह सकते हैं नाइन्थ शेड्यूल है लैंड रिफॉर्म से संबंधित और इसे 1951 फर्स्ट अमेंडमेंट से जोड़ा गया। नेक्स्ट शेड्यूल है हमारे पास tenth schedule of Indian Constitution. Tenth schedule deal करता है उन प्रोविजन के साथ जो कि रिलेट करते हैं एंटी डिफेक्शन लॉ, यानी कि टेंथ शेड्यूल को एंटी डिफेक्शन लॉ के नाम से भी जाना जाता है। बेसिकली जो टेंथ शेड्यूल है वो डील करता है disqualification of MPs and state legislatures, जो भी एमएलए और एमएलसीज हैं उनके बारे में on the basis of defection, यानी जो भी लोकसभा राज्यसभा के एमपीज हैं और एमएलए और एमएलसीज हैं उनकी डिस्क्वालिफिकेशन के बारे में किस के आधार पे उनको डिस्क्वालीफाई किया जाएगा, on the ground of defection, अगर कहीं पे भी वो डिफेक्टेड पाए जाते हैं तो। और इस प्रोविजन को एक नाम भी दिया गया है, इसे बोलते हैं एंटी डिफेक्शन लॉ, जो कि डील करता है tenth schedule of Indian Constitution के साथ। बात करें कि टेंथ शेड्यूल को कब जोड़ा गया, तो दसवीं अनुसूची को जोड़ा गया था fifty second constitutional amendment act 1985 के अंतर्गत। नेक्स्ट है हमारे पास eleven schedule of Indian Constitution, यानी कि ग्यारहवीं सूची। ग्यारहवीं सूची डील करती है उन प्रोविजन के साथ जो कि रिलेटेड है power, authority and responsibilities of panchayats. Basically eleven schedule में पंचायत की पावर्स क्या-क्या हैं, उनकी अथॉरिटी, उनको किस चीज के लिए ऑथोराइज किया गया है और उनकी क्या जिम्मेवारियां यानी रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं उनके बारे में। इलेवन शेड्यूल में पंचायत से रिलेटेड 29 मैटर्स हैं जिनके रिलेटेड पंचायती राज सिस्टम डील करता है, यानी इलेवन शेड्यूल 29 मैटर्स को कंटेन करता है। वहीं बात करें इलेवन शेड्यूल को जोड़ा गया था सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट एक्ट 1992 के अंतर्गत। नेक्स्ट बात करें twelfth schedule of Indian Constitution, भारतीय संविधान की बारहवीं अनुसूची के बारे में, जो कि डील करता है उन प्रोविजन के साथ जो कि रिलेटेड हैं power, authority and responsibilities of municipalities. Basically twelfth schedule में पावर्स, अथॉरिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटीज बताई गई हैं म्युनिसिपालिटीज के बारे में।
ट्वेल्थ शेड्यूल में बेसिकली म्युनिसिपालिटी से रिलेटेड एट मैटर्स कंटेन करता है, यानी ट्वेल्थ शेड्यूल में एटीन मैटर्स है, सॉरी एटीन मैटर्स कंटेन करता है। वहीं बात करें तो ट्वेल्थ शेड्यूल को जोड़ा गया था, ऐड किया गया सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट 1992 के अंतर्गत, सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट 1992 के अंतर्गत बारहवीं अनुसूची को भारतीय संविधान में जोड़ा गया। तो इस तरह से इस video lecture में हमने पूरी डिटेल में भारत के संविधान के शेड्यूल्स के बारे में बात की। ये शेड्यूल बहुत ही इंपॉर्टेंट है अपकमिंग एग्जाम के लिए। इस video lecture में हमने Indian Polity के Lecture नंबर 4 को डिस्कस किया, जो कि बात की अनुसूचियों के बारे में भारतीय संविधान की। ये video lecture आपके अपकमिंग एग्जाम के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। video lecture पसंद आया है, video lecture को Like करें, अपने वैल्यूएबल Comment करें, ज्यादा से ज्यादा इस video lecture को Share करें और आपके अपने channel The Concept a path for success को Subscribe करें। और आप सबके लिए क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आपका आपने आंसर कमेंट बॉक्स में करना है। क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान को इनेक्ट कब किया गया था? इनेक्टमेंट ऑफ भारतीय संविधान, यानी भारतीय संविधान को लागू कब किया गया था। इसी के साथ हम इस video lecture को यहीं पे खत्म करते हैं। Thank you. जय हिंद, जय भारत।